जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल हैं? ठीक ठाक हैं। Self publishing with Azmat के साथ मैं हूं अज़मत हुसैन ताहिर और आज की हमारी वीडियो है जी हमारे कोर्स के रिलेटेड, जो कि हमारा जो है वो न्यू बैच मैं स्टार्ट करवाने जा रहा हूं। तो मैंने सोचा कि जो यूट्यूब से मेरे पास स्टूडेंट आते हैं तो उनके लिए है कि मैं कंप्लीट डिटेल जो है वो डिस्कस करूंगा कि आपको काम क्या-क्या करवाया जाएगा और साथ में फ़ी कितनी होगी, क्या सारा जो है वो इसका प्रोसीजर होगा। ए टू ज़ी मैं सारी बातें जो है वो आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूँ इस वीडियो में। जैसे कि टाइटल ही आपने जो है वो देखा है कि KDP direct publishing course zero investment, आपके जो है वो सीखने के पैसे लगते हैं। तो इंशाल्लाह मैं आज जो है वो आपको ऑफर देने वाला हूँ और आपको जो है वो सीखने में भी उस उतनी दिक्कत जो है वो नहीं होगी। हमारी फ़ी भी बिल्कुल मुनासिब है और कितनी फ़ी है ये भी मैं आज आपको बताऊंगा, ठीक है। और उसे जो है वो मैं मज़ीद इंस्टॉलमेंट में जो है वो कर दूंगा कि आप इस तरीके से कर सकते हैं। तो चलें जी, वीडियो हम स्टार्ट ही जो है वो फ़ी से करते हैं, फिर जो है वो आपको आउटलाइन बताऊंगा। और बहुत सारे लोग होते ही ऐसे हैं कि डायरेक्ट क्लिक किया और वीडियो को कंप्लीट सुनेंगे नहीं, जो फ़ी वाली बात हम लास्ट पे करेंगे तो उधर तक उन्होंने पहुंचना नहीं है। तो इसलिए हम जो है वो स्टार्ट में बात करते हैं, उसके बाद क्या क्या काम सिखाया जाएगा ये जो है वो आपको मैं कंप्लीट बताऊंगा। तो चलें जी, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। तो और जो भी आपका क्वेश्चन हो, जो भी आपकी क्यूरी हो, इसके रिलेटेड आप मुझसे जो है वो कमेंट में पूछ सकते हैं। तो चलें जी, मैं पहले जो है वो शॉर्ट वर्जन में अपना जो है वो बैनर बनाया है कि हमारा कोर्स कब से स्टार्ट हो रहा है। Amazon KDP course, Amazon Kindle direct publishing, और इसे मैंने जो है वो फाइव मॉड्यूल में डिवाइड कर रखा है। और फाइव मॉड्यूल सिर्फ मेन जो हमारी हेडिंग्स हैं उन्हें मैंने जो है वो मेन थंबनेल के ऊपर जो है वो मेंशन किया है। क्या जी, introduction to KDP first module, और सेकंड मॉड्यूल है ओवरव्यू ऑफ KDP अकाउंट, और थर्ड मॉड्यूल है जी बुक हंटिंग फॉर KDP, और फोर्थ मॉड्यूल है जी book planning creation and designing, और फिफ्थ मॉड्यूल है जी book launch promotion and marketing, ठीक है। और मैंने अपना कंटेक्ट नंबर भी मेंशन कर रखा है और ट्वेंटी डेट से हमारी जो है वो फर्स्ट क्लास होगी इंशाल्लाह इस कोर्स की, ठीक है जी। तो ट्वेंटी से पहले पहले जो इस कोर्स को करना चाहता है वो मुझसे राब्ता कर सकता है। तो चलें जी, हम बात करते हैं सबसे पहले फ़ी की। हमारी जो है वो कंप्लीट जो कोर्स की फ़ी है, ठीक है, वो है जी ट्वेंटी फाइव के।
यानी कि पच्चीस हज़ार हमारी जो है वो कंप्लीट फीस है। अगर बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो इसको अफोर्ड नहीं कर सकते होंगे, ठीक है, यानी कि इकट्ठी जो है वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड उनके लिए देना मुश्किल होगी, तो उन लोगों के लिए आसानी ये है कि ट्वेंटी से हम स्टार्ट कर रहे हैं ना, तो वो फर्स्ट फाइव थाउजेंड दे के इंटर हो सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट मंथ जो आएगा जून का टेन डेट तक टेन थाउजेंड सबमिट करवा दें, उसके बाद नेक्स्ट जो है वो जुलाई में टेन थाउजेंड सबमिट करवा दें। तो इस तरीके से थ्री इंस्टॉलमेंट में आप जो है वो कर सकते हैं। ये इससे आपको भी आसानी होगी। और इधर जो है वो मैं आपको एक और बात बताता चलूं, इंशाल्लाह थ्री मंथ के अंदर अंदर जो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आप मुझे देंगे इंशाल्लाह वो मैं आपके रिकवर करवाऊंगा। ठीक होगी बात, यानी कि तीन इंस्टॉलमेंट जो है वो मैंने कर दी हैं आप लोगों की आसानी के लिए। और आप जो पे करेगा उससे मैं अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में ऐड कर दूंगा। गर्ल्स का अलग ग्रुप है हमारा, बॉयज़ का अलग ग्रुप है, ठीक है। ये होगी बात फी की, ठीक है। उसके बाद अगर कोई यतीम मस्कीन है जो बिल्कुल अफोर्ड नहीं कर सकता, जीरो अफोर्ड नहीं कर सकता, एक रुपया नहीं दे सकता, वो भी पर्सनली मुझे जो है वो टेक्स्ट कर सकता है। इंशाल्लाह मैं आपके साथ फुल जो है वो कोऑपरेट करूंगा, ठीक है। अगर कोई नहीं करना चाहता तो ऐसा मैंने अपलोड कर सक रखा है यूट्यूब पे, आप इधर से भी सीख सकते हैं, कोई इशू नहीं। मेरे साथ कंटेक्ट करने का आप लोगों को एडवांटेज होगा ये कि आप जब चाहें, जिस टाइम मर्जी चाहें, मुझे जो है वो कॉल मैसेज करके अपनी क्यूरी, अपना क्वेश्चन जो है वो पूछ सकते हैं। हत्ता कि इधर तक कि आप जब मर्जी जूम की मीटिंग मेरे साथ जो है वो रख सकते हैं, सिंगल पर्सन भी, ठीक है। तो फिर एक और जो है वो इधर बात बता दूं, हमारा क्लासेस का क्या शेड्यूल होता है। वीक में थ्री डेज जो है वो क्लासेस होती हैं। फी की बात बता दी, तीन दिन जो है वो वीक में क्लासेस होती हैं, थ्री डेज अ वीक, ठीक है। और कौन कौन से दिन होती हैं और हमारी टाइमिंग क्या होगी, ठीक है, वो भी मैं आपको मेंशन कर देता हूँ। तो थ्री डेज में मंडे, ठीक है, मंडे को, वेनसडे को और फ्राइडे को, यानी कि एक दिन क्लास, एक दिन छुट्टी, एक दिन क्लास, एक दिन छुट्टी, और रात को आठ बजे जो है वो क्लास होगी हमारी, ठीक है, एट पी एम पे, एट पी एम जो है वो हमारी क्लास की टाइमिंग है, ठीक है जी। रात को आठ बजे हम जो है वो क्लास रखा करेंगे और वन आवर की जो है वो हमारी वन से टू आवर के बिटवीन की हमारी जो है वो क्लास होती है, ठीक है जी। बिल्कुल इंशाल्लाह जो है वो हम स्टेप बाय स्टेप सारा जो है वो काम करते हैं, ठीक होगी बात। बाकी इसके अलावा अगर आप लोगों की कोई भी क्यूरी हो तो आप लोग मुझसे जो है वो पूछ सकते हैं। फिर मैं बार बार कहूंगा कि मेरे बेटे आप लोग ज्यादा से ज्यादा इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा।
तो चलें जी बढ़ते हैं, क्या फाइव मॉड्यूल में हम जो है वो सीखेंगे क्या क्या। हम self publishing का मैं कोर्स भी सिखाऊंगा, काम भी सिखाऊंगा कि आप अपनी ज़ाती बुक किस तरीके से लिख सकते हैं, जिसे हम कंटेंट राइटिंग का नेम देते हैं वो, और साथ में लो कंटेंट का वर्क भी सिखाऊंगा। लो कंटेंट में ज्यादातर जो है वो शॉर्ट स्टोरी, ठीक है। तो किस तरीके से लेके चलूंगा ये सारा प्रोसीजर जो है वो हम देखते हैं। मॉड्यूल वन में जनाबे वाला introduction to Kindle direct publishing, जिसमें तीन स्टेप्स है हमारे, basics of Amazon and self publishing, और सेकंड है जी overview of KDP book publishing process, और थर्ड है जी Amazon Kindle अकाउंट क्रिएशन। और मॉड्यूल नंबर टू में हम देखेंगे ओवरव्यू ऑफ KDP अकाउंट, ठीक है, Kindle account dashboard, book listing creation और single and series, pen name और आथर सेंट्रल पेज हम किस तरीके से बना सकते हैं ये देखेंगे। फिर है जी how to upload new book under same author name, ये आपने अपने आथर सेंट्रल में किस तरीके से बुक ऐड करनी है वो बात है, ठीक है। उसके बाद मॉड्यूल थ्री है जी बुक हंटिंग फॉर KDP. ये जो मैंने लिख रखे हैं कंटेंट, ये सारे के सारे जो है वो थ्योरेटिकल हैं। थ्योरेटिकल के साथ साथ हमारे प्रैक्टिकल लेक्चर भी टेन के राउंड अबाउट होंगे, ठीक है। ये है जी niche research, how to find profitable niche, paperback, e book, hard cover, do's and don'ts, और book categories and sub categories, title, subtitle, description and backend keywords, keyword research, competitor analysis, calculate estimated sales of competitor, royalty profit calculation, setting list price of your book, book hunting technique and tools, getting bestseller badge from Amazon. तो उसके बाद है जी last topic benchmarks of BSR and actual sale, यानी कि जो आपको बीएसआर शो होता है वो क्या है और असल में आपकी जो है वो कितनी सेल हो रही होती है, ये सारी बातें। मॉड्यूल नंबर फोर में बुक प्लानिंग है, क्रिएशन एंड डिजाइनिंग है। तो बुक प्लानिंग में ये जो एक पोर्शन है ना बुक प्लानिंग का, ये असल में पोर्शन है कंटेंट राइटिंग का। इसमें हम सीखेंगे कंटेंट राइटिंग में, और एक पोर्शन साथ ही जो है वो मैं जो हाईली क्वालिफाइड है, यानी कि जिन्होंने मास्टर डिग्री की हुई है, तो उनके लिए तो ये बहुत बेनिफिशियल है। जो मैट्रिक एफएससी तक है उन्हें जो है वो मैं इस पोर्शन में साथ ही सबको जो है वो लो कंटेंट का वर्क भी सिखा दूंगा, बिल्कुल बिगनर के लिए, ठीक है। वो भी साथ में इस पोर्शन में मैं आपको ऐड करवा दूंगा। ओके होगी बात। उसके बाद है जी क्या है जी बुक प्लानिंग में ओवरव्यू ऑफ बुक प्लानिंग, ठीक है, यानी कि आप अपनी बुक को, अपने टाइटल को किस तरीके से प्लान कर सकते हैं। Important do's and don't while planning your book, यानी कि कौन से मसले मसाइल आपको जो है वो बुक को प्लान करते वक्त आते हैं और उनसे कैसे बचा जाए, क्या सारा सोल्यूशन होना चाहिए, ये सारी चीजें डिस्कस होंगी।
उसके बाद है जी basic guideline to follow while planning your book, key points to avoid book rejection from Amazon, ठीक है। उसके बाद बुक क्रिएशन है हमारा टॉपिक, क्या है जी, overview of book creation, value addition with respect to existing competition, 7 step book creation process, proofreading and editing process, things you must know before approving your final interior and manuscript. तो फिर है जी topic book design and formatting का, जिसमें हम ओवरव्यू देखेंगे, कवर डिजाइन देखेंगे, how to make sure your book has a perfect cover, example of good bad cover design, book interior designing and formatting. और फिर जो है वो हम देखेंगे example of good and bad formatting, उसके बाद फाइनल चेकलिस्ट। तो ये जो है वो मॉड्यूल नंबर 4 क्लियर हुआ। इसके बाद मॉड्यूल नंबर 5 में हम क्या-क्या चीजें देखेंगे, और ये इंतहाई इंपॉर्टेंट मॉड्यूल होता है जिसके रिलेटेड हमें यूट्यूब से बहुत कम वीडियोस मिलती हैं। हमारा जो फर्स्ट बैच है वो भी चल रहा है, उसका मॉड्यूल नंबर 5 जो है वो रहता है, ठीक है। इंशाल्लाह सेकंड बैच जो है वो हम 20 से स्टार्ट कर रहे हैं, तो उससे पहले पहले जो है वो आप आ सकते हैं। तो मॉड्यूल नंबर 5 में क्या है जी, book launch, promotion and marketing, overview of Amazon SEO ranking factors, how to position your book, launch plan for multiple markets, how to get reviews in legitimate ways, Kindle discount and free promotions, overview of Amazon ads, breakdown of messages, manual bidding versus automatic campaign, ads placement, split testing, sponsor ads, display ads and lock screen ads, dynamic bids and adjusting ad bids, advanced PPC strategies, strategies for optimizing ACOS and high profitability, advanced book marketing tips and tricks, social media marketing, additional ways to promote your books, influencer marketing and how to monitor its effects. तो ये थे जी, हम इसे थ्योरेटिकली भी लेके चलेंगे और इंशाल्लाह प्रैक्टिकली भी लेके चलेंगे। अगर आपको इन टाइटल्स में किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम आती है, आपका कोई क्वेश्चन है इनमें, तो आप मुझसे जो है वो बिला झिझक पूछ सकते हैं, ठीक है। तो ये कोर्स की आउटलाइन भी मैंने आपको बता दी, ठीक है। फिर भी आपका किसी किस्म का कोई भी क्वेश्चन है तो आप लोग मुझसे जो है वो पूछ सकते हैं। तो चलें जी, जाते जाते फिर एक दफ़ा कि आप जो है वो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, ठीक है। आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप लोग मुझसे जो है वो पूछ सकते हैं। और फिर बता दूं कि अगर आप लोगों को फ़ी का कोई भी इशू होगा किसी भी किस्म का, तो वो आप जो है वो मुझसे कर सकते हैं बात। इंशाल्लाह मैं आप लोगों के साथ फुल जो है वो कोऑपरेट करूंगा हर लिहाज से। जज़ाकल्लाह जी।